और बड़ी खबर का रुकरे क्याविनेट की बैटक पे मुख्यमंत्री जॉक्टर मोहन यादव ने किया है बला अला लाडली बेहनों के लिए रक्षा बंदन के त्योहार से पहले ही गिफ्ट मिलेगा लाडली बेहनों को धाइस सो रुपए की रकम उनके अकाउंट में अगस्ट की पहली तारी को ट्रांस्वर कर दी जाएगी और राजे सरकार की ये महत्वा कांक्षी योजना लाडली बेहना योजना और इसी योजना के तहत ये 250 रुपए बेज़े जाएंगे 250 रुपए की राशी जारी की जाएगी और आपको बता दें कि रक्षा बंदन से पहले लाडली बेहनों को ये खुश्टबरी दी जाएगी तो लाडली बेहनों को रक्षा बंदन पर एक उपहार ये तोफा राज्य के सरकार की तरफ से और प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने इसके संबंद में बैटक के दौरान ये पैस दा लिया और अब इसे जानकारी अभी निकल कर आ रही है इस बारे में निरने लिया है कैबिनेट के सभी सायोगियों के साथ अविचार विमर्श करने के बाद कैबिनेट बैटक में सीम डॉक्टर मोहन यादव ने ये एलान किया और अभी जानकारी मिल रहे है कि एक अगस्त को वहिलाओं के बहनों के खाते में 200 रुपए डाले जाएंगे 1250 रुपए की राशी आगे जारी होगी उससे अलग 250 रुपए आपके खाते में आएंगे या यह करीब 1250 रुपए में अगर आप 250 और जोड़ दें तो यह सीधा सीधा 1500 रुपए या एक 1500 रुपए की राशी हो जाती है जो कि उन महिलाओं के लिए उन माताओं के लिए उन बहनों के लिए काफी मददगार अपन है सरकार की ओर से 500 रुपए ट्रांसफर करने की बात कही गई है वासू हमारे सायोग हमारे से लाई जुड़ गए इसी ख़बर पर वासू रक्षा बंदन से पहले लाडली बेहनों के लिए बड़ी खबर अनिशन तोरपा देखिये मोहन सरकार ने बड़ा तौफा दिया है सावन का महीना है सावन का अपना धार्विक महत होता है और रक्षा बंदन का तियोहार भी आ रहा है जो मत्वदेश में काफी धूम धाम से मनया जाता है हर महीने लाडली बेहना की जो हिद्गराही है उन्हें 1250 रुपे सरकार के और सी दिये जाते हैं लेकिन इस बार इस महीने 1250 के साथ ही वो राशी तो जारी की ही जाएगी लेकिन उसके अतिरेक्ट 2500 रुपे की जो राशी है वो लाडली बेहनों के खातने में सीधे ट्रांस हो सके और इस तोहार के सीजन को एंज्वाए कर सकें योजना के पीछे का मकसद भी यही है कि जो पिछडी हुई महीला है जो गरीत अपके की महीला है जिनको अपनी बेसिक नीट्स पूरी करने के लिए कही न कहीं संगश करना पाता था उनके हातों में शक्ती दी जाए उन इसे कह सकते हैं रक्षा बंदन के त्योहार पर मद्यप्रदेश सरकार का तौफा आप लाडली बेहनों को कह सकते हैं और महीला सशक्ती करेंटी जिस तरह से लगातार बात हो रही है उस दिशा में एक और कदम भी आप इसे कह सकते हैं एक अगस्त को मद्यप्रदेश की उनलाडली बेहनों को इसका सीधा लाग मिलेगा वासू और बारासो पचास रुपे की जो राशी है वो यथावच जारी होगी और ये दो सो पचास रुपे अलग से सरकार देगी है चुकि रक्षा बंदन में जब भाईयों की कलाई पर एक उपहार के रुप में जाएगा और लगबग पंदरा सो रुपे की एक मुश्त राशी सीधा महिलाओं के खाते में जाएगी जो ऐसी महिलाओं के लिए जो ग्रामिन क्षेत्रों में रहती है उनके लिए कारगर साबित होगी पूरी योजना को बनाया गया था कि महिलाओं कर सशक्ति करण हो बासुए किस तरह का शोगर है आपके पीछे जरा आप अगर दिखा पाए वह पूरी वीजे से अब बिल्कुन देखे कारिकरम जो है वो लगातार कई चल रहे हैं और यूवा जोश जो है वो जरूर आपको मेरे पीछे यहां पर आवाज नजर आ रही है क्योंकि लगातार यूथ जो है वो बहुत सारी एक्टिविटीज में करती विदियो में इंवाल वो ताज बड़ देखे यूवाओ का जोश यहां पर दिख रहा है बहनों के जोश को हाई रखने के लिए यहां पर सरकार ने कदम भी उठा दिया है कि राकी से पहले उनको ये तोफ़ा मिल जाएगा धाई सो रुपे की रखम उनके अकाउन में सिधर ट्रांसफर हो जाएगी अब बिलकुल देखिए ये बहुत ही महत्पून कदम इसे सरकार का कहा जाएगा क्योंकि देश की आदी आबादी लेकिन पार्टिसिपेशन पूरा होना चाहिए अब महिलाएं सिर्फ घर नहीं चलाती है महिलाएं देश चलाती है देश की राष्टपती जो है वो द्रोपदी मुर्मू है निर्मला सीता रमण अबी बजट पेश कर रही थी तो ऐसे में हमारी ग्रामीन महिलाएं क्यों किसी चीज में पीछे रहे उनके हाथों को ताकत देना उनको मजबूत करना भी बेहद जरूरी हो जाता है और इसलिए लाड़ली बहना योजना शुरू हुए और जब भी कोई वार्त योहार होता है पहले भी हमने देखा कि इस तरीके के बोनस जो है वो महिलाएं को दिये गए सीधे उनके खातों में राशी को ट्रास्प प्रियास रोपे तो ये कही न कहीं उनके लिए एक बड़ी मदद बड़ी आर्थिक मदद और बड़ा सयोग और जब देखिए आप आर्थिक रूप से जब ताकतवर होते हैं तो आप आप के अंदर एक अलग तरीके का ओन्फिडेंस होता है एक खुशी होती है तो आप को इनादे बना सकते हैं और इनादे हैं तो फिर होसले बुलंद होते हैं और फिर कुछ भी नामुम्किन नज़र नहीं आता है